Three, two, one.
Jungle book video की शुरुआत सूर्योदय के समय घने जंगल से होती है। पेड़ों के बीच से धुंध तैर रही है। एक बच्चा, मोगली, नदी के किनारे एक कंबल में लिपटा हुआ लेटा हुआ है। भेड़ियों का एक झुंड निकलता है, जिसका नेता अकेला धीरे से बच्चे के पास जाता है, उसे सूंघता है और सुरक्षात्मक आँखों से देखता है। शेर खाना को दिखाया गया है, जो एक खूंखार बाघ है, जो झाड़ियों के बीच से खतरनाक तरीके से घूमता है। उसकी चमकती आँखें भेड़ियों और मोगली पर टिकी हुई हैं। शेर खान के चक्कर लगाने पर भेड़िए विरोध में गुर्राते हैं। उसकी आवाज में धमकी भरी आवाज है। शेर खान बाघ अपनी जान को खतरा बताता है, लेकिन अकेला के नेतृत्व में भेड़िए उसे सौंपने से इनकार कर देते हैं। मोगली के बड़े होने, भेड़ियों के साथ दौड़ने, पेड़ों पर चढ़ने और बेपरवाह भालू, बालू के साथ हंसने का एक क्रम दिखाएँ। बालू ने खेल खेल में मोगली को नदी में फेंक दिया और दोनों इधर उधर उछलने लगे। बगीरा एक शाखा से देखता है, मोगली को ध्यान से देखता है, क्योंकि वह उसे शिकार करना और जीवित रहना सिखाता है। मोगली जानवरों के बीच बड़ा होता है, बालू से जंगल का आनंद और बगीरा से इसके खतरों को सीखता है। शेर खान छाया में छिपकर मोगली का पीछा करता है। मोगली बाघ के खतरे को जानते हुए एक पेड़ पर चढ़ जाता है और नीचे बाघ के गुर्राने पर तनाव भरी आँखों से नीचे देखता है। लेकिन शेर खान की मोगली को मारने की इच्छा बढ़ती जाती है, जिससे लड़के को अपनी पहचान का सामना करने के लिए मजबूर होना पड़ता है। का अजगर को एक पेड़ के चारों ओर कुंडली मारे हुए और मोगली की आँखों में सम्मोहित होकर घूरते हुए दिखाएँ, इससे पहले कि बालू और बगीरा उसे बचाने के लिए पहुंचे। फिर मोगली को शरारती बंदरों के एक गिरोह द्वारा अपहरण कर लिया जाता है, जो जंगल में हँसते हुए घूमते हैं। दृश्य तब अराजक हो जाता है जब बालू और बगीरा मोगली को बचाने के लिए बंदरों से लड़ते हैं। मोगली का सामना का और शरारती बंदरों जैसे अन्य जंगल के जीवों से होता है, लेकिन उसके दोस्त हमेशा उसकी मदद के लिए आगे आते हैं। जंगल की आग की लपटों पर झूम इन करता है। मोगली एक जलती हुई शाखा, लाल फूल को पकड़े हुए आत्मविश्वास से खड़ा है, जबकि शेर खान लपटों से डर कर हिचकिचाता है। मोगली आग को बाग की ओर घुमाता है, जिससे शेर खान को छाया में पीछे हटना पड़ता है। चरमपंथी मुकाबले में मोगली आग, लाल फूल का इस्तेमाल करके शेर खान को भगा देता है। मोगली जंगल के किनारे पर खड़ा है, एक कड़वी मीठी मुस्कान के साथ अपने भेड़िया परिवार को देख रहा है।
वह मानव गांव की ओर कदम बढ़ाता है। उसकी आंखों में लालसा की भावना है। अपनी जीत के बावजूद मोगली को एहसास होता है कि उसका स्थान पूरी तरह से जंगल में नहीं है। मोगली के गांव में प्रवेश करते ही दृश्य फीका पड़ जाता है, लेकिन जंगल की आवाजें पृष्ठभूमि में बनी रहती हैं, जो जंगल के साथ उसके शाश्वत बंधन का प्रतीक है। लेकिन उसका दिल हमेशा जंगल से बंधा रहेगा। यह वीडियो मोगली के जीवन की यात्रा, संघर्ष और भावनाओं और उसके आसपास के जानवरों के साथ उसके रिश्ते को दर्शाता है।